तो यार कैसे हो सब लोग तो यार आज के इस नय और कमाल के वीडियो के तुम सबी लोगा सौधत है तो तुम सबी लोगों पता चली के होगा टाइटल और थम्मेल के वैसे कि हम हमारी जो सीरीज है तौप फाइक कलर पोकेमोन की वह आगे बढ़ा रहे है तो यार तो और आज का जो कलर है हमारे पोकेमोन का वह भी थोड़ा अलग है और तोड़ा सा डरावना भी है अगर देखा जाए तो तो ठीक है तुम लोगों तो पता चली के वह टाइटल थम्मेल चे पर फिर भी मैं बता देता हूं तो आचा तौप फाइब ब्लाक कलर पोकेमोन ठीक करो ताकि मुझे और मोटिवेशन मिले तुम सब्सक्राइब को नएने वीडियो के लिए दोस्तों चली आचे वीडिकों शुरू करते हैं जो दो भी मैं metar चली उस्लिशत कि अची आच्टे को ब्लेक कर पोकेमोन अता है वह था यंवा रीजन से जिय आंगा इसन segundos एक ब्लाक पोकेमोन आता है वह मैं को बहुत अच्छा लगा इसलिए मैं उसको इसलेश में रखा और वह है ब्रेटजिल दोस्तों यह बहुत ही कमाल का पोकेमोन है विशे तुम एक जीवरा पोकेमोन भी कह सकते हो और दोस्तों इसका जो विकसित फॉर्म है उसको तुम जैब स्ट्राइक जैब स्ट्रा ने वह जाता हिने पर इनका जो कलर कॉम्वन इसलिए भूरस इनका बड़ा होने के वास था बदल जाता है आखों के साथ अब करेक्वर्ण से में और यह हळा कि ब्लैक पोकेमोन है। बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने इस लेश में इसको नमबर फाइघ का स्पार्टी तर्फोट पर आई he he is ग्याइं सुब्स अब भाइब जो पोकेमान अभी हमारी नंबर 3 की स्पोट पर आता है ब्लेक कलर का टॉप फाई के ऐस्ट थाड स्पोट पर आता है वह आता है इसका तालमिल कैंटो-डोरिजन से इस लिए मैं इसे बोला और वह वो होकेमोन है इवल्ट फॉर्म ओफ ईवी जी आ जा गईस वह इवल्ट फॉर्म और वह है अंब्रियॉण दोस्तों यारं अम्रियॉण को तो यार इसलिश्में रखना ही ता क्यूंकि अंब्रियॉण बहुत बहुत अच्छा दिखता यार ब्लैक कलर में अच्छली वाइक बट उसमें जो भी कलर कॉंबिनेशन इसमाल के जैसे ब्लैक येलो रेड आइस के लिए मतलब कते योपी इन्ही सब चीजों को इक दिहान में रखते हुए मैंने अम्रियोन को इस लिष्ट में नंबर फोर्ट की पोजिशन दी है जो जो पोकेमोन अभी हमारे लिष्ट के नंबर 3 के स्पॉट पे अपने पूशिशन डिजब करता है वो एक लेजंडरी पोकेमोन है और दोस्तों लेजंडरी से यानि वो तोड़ा साथ डार्क लेजंडरी पोकेमोन है एज इस कलर और भाई लोग यह तोड़ा शैड़ टाइप है और इसको तुमने देखा था पोकेमोन की मूवी आई चूज यू मैं सब्सक्राइब कर दोस्तों मार्श शैड़ो एक बहुत ही अमेजिंग ब्लाक कलर में दिखने वाला पोकेमोन है अब मैं और इसके बार में कुछ नहीं बहुता है तुम लोग इसका फोटो भी देखके मतलब डेख सकते हैं यह कितना उपी है और यह अपनी अपनी सोब के बाइब तो बात थे अब बीट नंबर थो पोजिशन पर भी एक लेजंडरी पोकेमोन है और दोस्तों वह लेजंडरी पोकेमोन है यूनोवा रिजिन से तो यार कोमेंट शेक्शन में मुझे मैं बताना सब्सक्राइब जाओ और गैस करो कि वह पोकेमोन कौन सा है तो अगर तुमने अब तक गैस कर लिया होगा तो टीक है अगर राइट आया तो वह अच्छे होगे पैंट हो और नहीं आया तो देख लो वह है जेक्रूम दोस्तों यार जेक्रूम को इस लिश्टर में को रखना था क्यूंकि भाई जेक्रूम इस वन अफ मैं फिवरेट लेजेंडरीज क्योंकि वह बहुत ही लगता है अकेला जेक्रूम ही नहीं बलकि रैशे रहम भी बहुत मस्त लगता है और मतलब जेक्रूम की बात अलग है उसको अब ऐसे प्रेजेंट भी बहुत अलग तरीके से किया था एपिसोड वन में यूनोवा के जो कि है पोकेमोन और बीच में से जो ब्लू जाता है इन्ही सब चीजों के वैसे मैंने जेक्रूम को इस लिश्ट में नमबर टू का स्पॉर्ट दिया हुआ है सु काइस बाता दिये नमबर वन स्पॉर्ट के जो कि आजकी लिश्ट में है टॉप वाइफ बल्लाक की डूकी मोन की तो दोस्तों यह जो ब्लाट याले हुआ वह वह है एक लेजींडरी भ disp सुस्ट और दोस्तो ऐसा वैसा लेजेंडरी पोकेमोन नहीं है यार यह हमारा सबसे प्यारा और चाहिता लेजेंडरी पोकेमोन है मतलब बच्चे बच्चे को पता है यह कौन है दोस्तो यह है हमारा केंटो रिजन का सबसे स्ट्रोंगेश लेजेंडरी पोकेमोन Kanto Rijan तो भाई लोग तुम्हारे मन में तो एक ही सवाल आया होतों है तो अगर तुमjs ने वह सही सोचा है तो तुम में तुम्होंपोर macam शैनना है को आ हुद Image यह दिखाया नहीं गया बट शाड़ो में असलियत में असलियत में नहीं मतलब एक्जिस्ट करता है कही ना खईप है पोकेमोन टोर्रामेंट्स गेम्स में एक्जिस्ट करता है तो भाई लोग अगर तुम चाहते हो कि इसका कोई ओरिजिन वीडियो बनाओ तो प्लीज कॉमे इसके साथ यह ताकत के साथ इसे क्या बोलते हैं इसे फुल ख़दरनाग वाली फिलिए वार्ण डिस्ट्शन जैसे फिलिंग आते हैं वह बहुत ही ओप्य है तो यार इनी सब चीजों को धान में रखते हुए मैंने शाड़ो नम्बर वन का स्पोर्ट डिया हुआ है इस प पसंने आका जो कि है टॉप वाइब लाक अलट पोकेमॉन के तो यार प्लीज आज के वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और चैनल के सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक बैल आइकन है उसे ऊफल पर रखना ताकि मेरे लेटेस लेटेस व में को बहुत मोटीवेट होता है और ऐसी अलग अलग वीडियो बनाने के लिए तुम लोग के लिए मुझे पता है मैं बहुत लेट वीडियो डालता हूँ बहुत रीसर्च करना पड़ता है उसके बाद तुम्हारे लिए अच्छा सा वीडियो बनके आता है प्लीज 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 डू पोर्ट और उन खच्रीज में बताना मुझे तुम्हें कैसा लगा वीडियो और ये भी बताना कि आगे मैं और कौनसे टॉपिक्स पर वीडियो मनाओं अगर तुम्हारे पास टॉपिक्स होता हो तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए पास इतना ही अब में ज्यादा नहीं बोलता जश्ट मिलता तुम्हें के लिए वीडियो में पीस आउट जाहे हैं